इस वीडियो का हमारा टॉपिक है Ascending triangle pattern. ये पैटर्न जब मार्केट अप ट्रेंड में चल रहा होता है तभी आपको ये पैटर्न देखने के लिए मिल सकते हैं। मार्केट जब डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है तभी आपको ये पैटर्न देखने के लिए मिल सकते हैं। मान लीजिए मार्केट यहाँ पे नीचे से आ रहा है और यहाँ पे सबसे पहले एक हाई बनाया, फिर मार्केट यहाँ पे लो बनाते हैं और फिर से मार्केट जो पहले वाला हाई था उसी हाई के पास जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस लेते हैं। अगर हम यहाँ पे दोनों हाई को एक ट्रेंड लाइन के साथ यहाँ पे जोड़ देते हैं तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस यहाँ पे बन जाते हैं। फिर से मार्केट उसी हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस से नीचे आता है और पहले जो सपोर्ट बनाया था उस सपोर्ट के ऊपर जो कि यहाँ पे मार्केट फिर से सपोर्ट बनाता है। फिर मार्केट उसी रेजिस्टेंस के पास जाके जो कि फिर से उस हॉरिजॉन्टल लाइन पे एक रेजिस्टेंस लेते हैं। फिर मार्केट एक नीचे आता है और आने के बाद पहले जो सपोर्ट बनाया था उस सपोर्ट के ऊपर जो कि फिर से सपोर्ट लेते हैं। अगर हम यहाँ पे तीनों सपोर्ट लेवल को एक साथ जोड़ देते हैं तो यहाँ पे एक अप ट्रेंड ट्रेंड लाइन बन जाते हैं, जो कि इस लेवल पे जब मार्केट पहुंचता है जो ऊपर वाला हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस बनाया है उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अपना अपसाइड रैली को कंटिन्यू करे, या हो सकते हैं जो नीचे से मार्केट सपोर्ट लेके आ रहा था जो ट्रेंड लाइन को, उस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके डाउन साइड अपना जो कि रैली को कंटिन्यू करते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप लाइव मार्केट में Ascending triangle pattern को सही से आइडेंटिफाई करके ट्रेड कर सकते हो। इस वीडियो की कोई भी पार्ट आप स्किप मत करिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बहुत सारा पॉइंट का ऊपर डिस्कस करेंगे। अगर आप स्किप करते हैं तो बहुत सारा पॉइंट जो कि आप मिस कर जाएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर पसंद नहीं आता है तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने एग्जाम्पल के लिए banknifty का 5 मिनट टाइम फ्रेम को ओपन किया है और मार्केट ओपन होते ही सबसे पहले बुलिश कैंडल के साथ एक अपसाइड रैली किया और मार्केट यहाँ पे एक हाई बनाया। फिर मार्केट उस हायर पॉइंट से एक डाउनफॉल किया और यहाँ पे एक लो बनाया और जहाँ पे लो बनाया उस लेवल पे मार्केट सपोर्ट लेके पहले जो हाई बनाया था उसी हायर लेवल पे जाके एक रेजिस्टेंस बनाया। फिर उस हाई पॉइंट से मार्केट यहाँ पे एक डाउनफॉल किया और यहाँ पे एक लो बनाया और मार्केट उस लो पॉइंट पे सपोर्ट लेके जो पहले हाई बनाया था उसी हाई पॉइंट पे जाके फिर से रेजिस्टेंस लेते हैं। फिर मार्केट उसी हाई पॉइंट से फिर से एक डाउनफॉल करते हैं और यहाँ पे फिर से एक लो बनाते हैं। अगर हम यहाँ पे इन तीनों लो पॉइंट को एक ट्रेंड लाइन के साथ यहाँ पे जोड़ देते हैं तो यहाँ पे एक अप ट्रेंड ट्रेन लाइन बन जाते हैं। अगर हम यहाँ पे तीनों हायर पॉइंट को एक ट्रेन लाइन के साथ यहाँ पे जोड़ देते हैं तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल ट्रेन लाइन बन जाते हैं। इसी लेवल से हो सकते हैं मार्केट जो नीचे से ट्रेन लाइन आ रहा था उस ट्रेन लाइन को ब्रेक करके मार्केट डाउनफॉल कर सकते हैं, यानी डाउन ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकते हैं, या हो सकते जो ऊपर से हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस बनाया है उस रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करके अपसाइड रैली को कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस था उस रेजिस्टेंस को मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद ही मार्केट जो कि यहाँ पे क्विक मोमेंटम के साथ, बहुत ही फास्ट मोमेंटम के साथ मार्केट यहाँ पे ऊपर गया है। एज अ बिगिनर ट्रेडर आप यहाँ पे जैसे ही Ascending triangle pattern का ब्रेकआउट होता है तब आप यहाँ पे बाई पोजीशन को बना सकते हैं, क्योंकि प्रोफेशनल ट्रेडर जैसे ही Ascending triangle pattern का ब्रेकआउट होता है तभी यहाँ पे अपना बाई पोजीशन को एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे आप अपना बाई पोजीशन को बना के इसकी नीचे जो कि आप अपना स्टॉप लॉस को लगा सकते हैं। और आपको देखना है जी ऊपर कौन सी रेजिस्टेंस है, उस रेजिस्टेंस तक मार्केट बहुत ही फास्ट मूवमेंट के साथ जाएगा और वहां पे आप जो कि अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ सीख पाया होगा। अगर आपको कुछ सीखने के लिए मिला इस वीडियो के माध्यम से तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ भी सीखने के लिए नहीं मिला तो वीडियो को डिसलाइक करके आप जा सकते हैं।